Hello guys, welcome back to Satya classes. तो आज हम करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के top 40 MCQ of electric charges and field. काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस चैप्टर में जितने भी एमसीक्यू लिए, मतलब थ्योरी बेस्ड और एमसी और जो न्यूमेरिकल बेस्ड, सभी तरह के एमसीक्यू लिए गए हैं। क्योंकि अगर हम जब भी एमसीक्यू एग्जाम देने जाते हैं तो उससे पहले हमें एमसीक्यू सॉल्व करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो आप ट्राई करो कि सारे के सारे एमसीक्यू सॉल्व कर लो, क्योंकि आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बढ़ते अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि एक प्लास्टिक रोड को हमने रब कर दिया फर के साथ। मान लो प्लास्टिक रोड है, किसी भी हम फर के साथ रब करेंगे तो इसके ऊपर कोई भी चार्ज आ गया। मान लेट हम कर लेते हैं, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया और उसके बाद हमने टू टच टू, और उसके बाद हमने इस रोड को जाकर के दो स्मॉल पिथ बॉल के साथ हमने टच कर दिया। मान लो हम दोनों के साथ टच करेंगे ना तो दोनों के ऊपर सेम चार्ज आ जाएगा। मतलब कि आप मान लो अगर ये पॉजिटिव है तो हम लेट लेट करते हैं, इसके ऊपर नेगेटिव नेगेटिव चार्ज आ गया। अगर दोनों को जो बॉल के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा तो क्या करेगा, क्योंकि ये अपोजिट चार्ज है तो ये सॉरी ये मतलब सेम चार्ज है तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे। अगर ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे तो मतलब कि इनका डिस्टेंस जो होगा वो दूर हो जाएगा और दोनों पर सेम चार्ज है तो ये रिपल्सन को शो नहीं कर रहा है। ऑप्शन बी जो है वो रिपल्सन को शो कर रहा है कि दोनों पिथ बॉल जो होंगे वो रिपेल हो जाएंगे, एक दूसरे के दूर चले जाएंगे, ना कि पास आएंगे, और ऐसा तो बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो ऑप्शन नंबर बी आप फर्स्ट का बी जो है आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू की एक comb run through a one's dry hair. मान लो अगर आप, आप जैसे सुबह सुबह अगर आप कॉम करते हो अपने ड्राई हेयर के ऊपर, तो अगर उसे कॉम करने के बाद ना आप छोटे छोटे कागज़ के टुकड़े करके उसके ऊपर रखोगे ना तो आप देखोगे कि कागज़ के टुकड़े को ना वो अट्रैक्ट कर लेगा। तो ये क्यों होता है, this happen because, ये क्यों होता है, क्योंकि अगर आपको पता है जैसे अगर हम कॉम को रब करते हैं ना तो वो एक तरह से उसके ऊपर चार्ज आ जाता है। जैसे उसके ऊपर चार्ज डेवलप हो जाता है उसे हम पेपर के पास लाते हैं, जो छोटे छोटे पेपर के टुकड़े अगर हमने काट रखे हैं और उसके ऊपर अगर हम कॉम्ब को लाते हैं तो कॉम्ब को लाने के बाद क्या होता है ना, वो जो पेपर है वो पोलराइज्ड हो जाता है, क्योंकि उसके ऊपर जो कॉम है वो वो चार्ज हो रखा है। हमारे ड्राई ड्राई हेयर से रब किया तो वो चार्ज हो गया, जिसके कारण कि जो पेपर है वो पोलराइज हो जाता है। पोलराइज हो जाने के बाद मतलब कि आपके जो होता है अपोजिट चार्ज आ जाता है। मान मान लो इसके ऊपर पॉजिटिव है तो इसके ऊपर नेगेटिव आने के कारण वो क्या होता है, उसको जो है अट्रैक्शन मिलता है। मतलब कि हम कह सकते हैं कि the atom in the paper get polarised by the charged comb, ये होता है, मतलब कि पेपर जो होता है वो पोलराइज्ड हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर थ्री की one metallic sphere A is given positive charge की एक मेटलिक स्फीयर है जिसे हमने क्या कर दिया, पॉजिटिव चार्ज दिया है। और whereas another identical metallic sphere B is exactly same mass, mass इसका सेम है, of as of A is given equal amount of negative charge, हमने equal amount of negative charge दिया, मतलब मास सेम है और हमने इक्वल अमाउंट में नेगेटिव चार्ज दिया, तब आखिरकार क्या होने वाला है। मतलब मान लो आपका ये पॉजिटिव है और ये आपका एक तरह से न्यूट्रल है और दोनों में हम इक्वल अब नेगेटिव मास देते हैं, तो आखिरकार आपसे पूछ रहा है कि तब क्या होगा कि mass of A and B still remain equal, mass of A increase, mass of B decrease या फिर मास ऑफ बी इंक्रीज। आपको पता है कि जैसे अगर कोई बॉडी नेगेटिव चार्ज है तो ज़्यादातर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन तो हम उसे देंगे, तो इसका जो मतलब होगा उसका जो मास है वो बढ़ जाएगा। तो जैसे हम इलेक्ट्रॉन देंगे ना तो उसका मास क्या हो जाएगा, वो बढ़ जाने वाला है। तो इसके ऊपर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन देंगे तो इस पर मास बढ़ जाएगा। लेकिन जब हम इसे इलेक्ट्रॉन देंगे और ये ऑलरेडी थोड़ा सा पॉजिटिव चार्ज है तो उतना ज़्यादा मास जो है उसका नहीं बढ़ पाएगा। तो हम ये कहेंगे कि जो मास है ना बी का वो बढ़ जाने वाला है, क्योंकि जैसे हम इसे इलेक्ट्रॉन देंगे ना तो ये पॉजिटिव से कट कर देगा लेकिन इसमें कोई भी नहीं, एक तरह से न्यूट्रल है। जैसे हम इसे इलेक्ट्रॉन देंगे तो इसके ऊपर मास जो है वो बढ़ते ही जाएगा, घटाएगा नहीं। पर इसके अंदर जो ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज है ए स्फीयर में, वो क्या करेगा, इसके जो अमाउंट मास को एक तरह से उतना नहीं बढ़ा पाएगा, बढ़ाएगा पर उतना नहीं बढ़ा पाएगा, इसलिए जो है मास ऑफ बी जो है वो आपका क्या होता है, वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर की in nature the electric charge of any system is always equal to, कि अगर हम नेचर में देखेंगे ना तो इलेक्ट्रिक चार्ज हमेशा किसके इक्वल होता है, तो इलेक्ट्रिक चार्ज की अगर आप बात करोगे ना तो यह हमेशा इक्वल होता है किसके, integral multiple multiple of least amount of charge. हम इसे कैसे समझेंगे, जैसे अगर मान लो कि जो R Q is equal to N आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना, तो Q is equal to N में जो आपका आपने देखा होगा कि जो चार्ज है ना वो हमेशा कैसा होगा, जो एन की वैल्यू है वन टू थ्री, मतलब ऐसे ही रहेगी वन पॉइंट टू, टू पॉइंट थ्री, ऐसे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेंगे। इसमें क्या होता है, इंटीग्रल मल्टीपल में ही हमें हमेशा इलेक्ट्रिक चार्ज देखने को मिलता है कि वन टू थ्री फोर ऐसे, ऐसा कभी नहीं होगा कि हाफ ऑफ इंटीग्रल या जीरो, ऐसा नहीं, square of the least amount of charge ऐसा भी नहीं, बल्कि इंटीग्रल मल्टीपल में आपको आसानी से चार्ज आपको मिलेंगे, क्योंकि Q equal to N ही होता है तो एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर ऐसे ही आपको मिलेगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव की if the charge on a body is one nanocoulomb then how many electrons are present on body. अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना है। आपको पता है फॉर्मूला जो अभी अभी हमने किया कि क्यू इक्वल टू किसके बराबर होता है, एन के इक्वल होता है, ठीक है। यहाँ से आपको क्यू की वैल्यू दी है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछना है, तो N is equal to Q upon में ई, मतलब यहाँ से आपको एन की वैल्यू दी है जो कि एन कितनी है, if the charge sorry Q है ये आपका गिवन कि क्यू, क्यू कितना है, वन इंटू में टेन की पावर माइनस आपका कितना आ जाएगा नाइन कुलम यहाँ पर आ जाने वाला है आपकी क्यू की वैल्यू। और ई की वैल्यू तो आपको पता है कितनी होती है, 1.6 इंटू में 10 की पावर माइनस नाइनटीन। अगर आप इसे डिवाइड करके पूरे तरीके से सॉल्व करोगे तो यहाँ से आपका जो है वो या, ये आपका क्यू है, ये आपका क्यू है और ये ई है, यहाँ पर आप पुट करोगे, इसे सॉल्व करोगे, अगर इसे कंप्लीट सॉल्व करते हो तो इसका जो करेक्ट आंसर है ना वो आपका कौन सा बनने वाला है, वो आपका बनने वाला है पांचवें का जो आपका बी आ जाएगा, six point two five into ten की पावर नाइन जो है इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक बार इसे जरूर से जरूर सॉल्व कर लेना। नेक्स्ट है कि charge on a body is Q one and it is use to charge another body by induction. ये कोई भी बॉडी है जिसके ऊपर चार्ज कितना है क्यू वन है और इंडक्शन से दूसरे बॉडी को चार्ज कर लिया, on second body is found to be, और इसमें कितना पाया गया हमारा क्यू टू चार्ज पाया गया। आफ्टर चार्जिंग क्या होने वाला है, तो आफ्टर चार्जिंग अगर हम इंडक्शन से कोई भी चीज़ अगर जो चार्ज होता है ना तो जो चार्ज है किसके ऊपर, जो सेकंड बॉडी के ऊपर जो चार्ज है ना वो कम होगा या फिर लगभग इक्वल होगा। मान लो हमने इसके इंडक्शन से चार्ज किया तो या तो दोनों में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा या फिर कम जाएगा, मतलब ज़्यादा नहीं चला जाएगा। तो हम ये कह देंगे ना कि जो क्यू वन पर चार्ज है वो तो हमेशा ज़्यादा होगा या फिर इक्वल टू होगा किसके, क्यू टू को। तो हम इसे कह सकते हैं क्यू वन अपॉन में क्यू टू, और ऐसे करके हम इसे वन भी हम लिख सकते हैं। तो ये किसमें है आप देखोगे तो option number D that is six का ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की force between two charges varies with distance between them, मतलब एफ और आर के बीच में आपको रिलेशन बताना। तो एफ is equal to क्या होता है, K Q one Q two upon R square, मतलब एफ, एफ जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वन अपॉन में आर स्क्वायर के, या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के। अगर हम इसका ग्राफ बनाते हैं ना तो सबसे पहले क्या होगा, ये आपका जो है वो घटेगा और घटते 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 यहाँ पर आपका जो है इस तरह का ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। मतलब सेवंथ में जो है वो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट की unit of electrical permittivity. Electrical permittivity की यूनिट आपको यहाँ पर निकालनी है। अगर हम इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी की यूनिट निकालोगे ना, क्वेश्चन नंबर कहाँ पर आपका एट है, तो क्वेश्चन नंबर एट में मतलब कि एप्सिलॉन not की वैल्यू हमें निकालनी है, इसकी हमें क्या निकालनी है, यूनिट निकालनी है। तो इसकी यूनिट आप निकाल सकते हो। अगर मैं बताऊँ तो एक फॉर्मूला आपको पता होगा, F equal to one upon में four pi epsilon naught Q one Q two upon में आर स्क्वायर. सभी को वैल्यू जो है इसकी जितनी भी आपकी यूनिट होती है सबको पुट करोगे। वैसे तो ज़्यादातर स्टूडेंट को ये वाली यूनिट क्या होती है वो लर्न हो जाती है, क्योंकि इसका यूनिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है। Coulomb square per newton metre square इसका जो आंसर आता है। लेकिन आप ऐसे भी निकाल सकते हो कि एप्सिलॉन not को इधर ले आओ, एफ को इधर आओ, जितनी भी सबकी जो यूनिट है सारी आप पुट करोगे तो आपका जो है यही वाला यूनिट आपका निकल के आ जाने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा है कि the force of of interaction between two charge Q1 is equal to 6 microcoulomb, Q2 2 microcoulomb is 12 12 N है। If charges Q is equal to minus 2 microcoulomb is added to each of, मतलब अगर हमारा क्या है Q1, Q1 की बात करेंगे तो हमारा 6 है और Q2 कितना है 2 है, और दोनों में माइनस टू ऐड किया गया, मतलब हम इसे दोनों में हम क्या कर देंगे माइनस टू माइक्रोकुलम आपका यहाँ पर आ जाने वाला है। अगर हम इतना क्या आ गया, इतना माइक्रोकुलम ये आ गया और इतना ही माइक्रोकुलम ये वाला भी आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अभी हम अपने इक्वेशन को लगाएंगे क्योंकि हमें न्यू फोर्स निकालना है। तो F कितना हो जाएगा K Q one Q two upon में आर स्क्वायर, मतलब हमारा Q1 Q2 ये तो आपका गिवन है और ये हमारा ये रहा Q1 Q2 ये रहा, और K की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन आपकी होती है। तो यहाँ से आप जो है K की वैल्यू पुट करोगे और यहाँ से जो है आपको क्या निकालना है, then the new force, new force निकालना है और आर की वैल्यू भी आप यहाँ से जब आप पुट करोगे तो सबको अगर आप सॉल्व करोगे, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, हाँ ये बहुत ईजी है, क्यों, क्योंकि टू माइनस टू कितना होता है जीरो होता है, मतलब क्यू टू की वैल्यू क्या हो गई आपकी जीरो। तो जब भी आप क्यू टू की वैल्यू अगर हम यहाँ पे जीरो रख देंगे तो आप जीरो से मल्टीप्लाई करने पर सब कुछ जीरो आ जाने वाला है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी आपका आ जाएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन में ना आपको क्या है कि Q is placed at, मतलब एक कैपिटल Q यहाँ है, एक आपका यहाँ पर है, और line joining two equal charge Q and Q, the system in three charge, बीच में जो है वो स्मॉल क्यू है। आपका कब Q की वैल्यू क्या होनी चाहिए कि पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो इक्विलिब्रियम में रहे। ये बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है कि अगर आप इसमें बात करोगे ना तो इसका जो आंसर है कई सारे स्टूडेंट जो होते हैं इसे लर्न कर लेते हैं कि अगर इसका जो है कितना आ जाएगा माइनस क्यू बाई फोर, लेकिन आप इसे सॉल्व भी कर सकते हो। कैसे, मान लो अगर हमारा क्या है कि एक तरफ का अगर हम निकालेंगे कि इक्विलिब्रियम में क्या आएगा तो वन अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन, मतलब कि हम लिख देंगे के क्यू क्यू अपॉन में आर स्क्वायर, क्योंकि हमारा जो है वो डिस्टेंस है, तो हम एक्स स्क्वायर के बराबर लिख देंगे। और जो दूसरा होता है ना वो नेगेटिव चार्ज में लेते हैं। अगर आप इसे भी याद भी रख लोगे ना तो भी काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है, लेकिन आप दोनों को इक्विलिब्रियम इक्विलिब्रियम करके आप ऐसे सॉल्व करोगे तो आपका ऑप्शन नंबर बी ही आपका यहाँ करेक्ट आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन की two point charges A and B having charges plus Q and minus Q respectively are placed at certain distance apart and force acting between them is F. If 25% charge of A is transfer to B then force between, मतलब अब आपका नया फोर्स निकालना है कि 25% चार्ज हमने ट्रांसफर कर दिया।
मान लो शुरू में जो चार्ज क्यू था और एक का था माइनस क्यू, जब हमने 25% ट्रांसफर अब मैंने किया है तो इसके अंदर कितना बच जाएगा, तो फिर इसके अंदर बच जाएगा थ्री बाई फोर क्यू, ठीक है। और इसके अंदर जब आप कितना करोगे, जो अगर आप ट्वेंटी फाइव बाई मतलब हंड्रेड, मतलब आप इसे मान लो कि वन बाई फोर क्यू जब हम ट्रांसफर करते हैं तो वन बाई फोर क्यू और प्लस आपका यहाँ पर क्या है, माइनस में क्यू है, क्योंकि ये तो आपका माइनस चार्ज है। अब अगर आप इसे देखेंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, ये तो आपका already three by four Q है ही, और इसे जब आपका सॉल्व करोगे ना तो ये कितना आ जाएगा, minus three by four Q के इक्वल होगा। मतलब एक क्यू तो हो गया थ्री बाई फोर क्यू और दूसरा हो गया minus three by four Q. अब इसे आप सॉल्व कर लोगे K Q one Q two upon में आर स्क्वायर रखोगे, एक क्यू वन ये रहा, एक क्यू टू ये रहा, और आर की जो डिस्टेंस है ये भी आपको यहाँ पर गिवन होगा। आप यहाँ से आर स्क्वायर की फॉर्म में आप इसे निकाल सकते हो, मतलब कि इस इसको इस आर स्क्वायर से और जो शुरू वाला आर स्क्वायर है ना उसके आप कंपैरिजन करोगे, मतलब एक तो पहले इससे इक्वेशन बनाओगे, उसके बाद आप जो है इससे इक्वेशन बनाओगे ना तो वहां से जो आर स्क्वायर निकलेगा उसे आप कंपेरिजन करोगे, और फिर कंपेयर करने के बाद आप इसे पूरा करेक्ट आंसर निकालोगे ना तो option number A that is आपका नाइन एफ बाई सिक्सटीन आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की दो पार्टिकल हैं इक्वल मास एम के और चार्ज क्यू के, उसे हमने रख दिया एक डिस्टेंस 16 सेंटीमीटर पर, they do not experience any force, तो value of Q by M आखिर क्या होने वाली है। अगर कोई भी एक्सपीरियंस फोर्स नहीं करता ना तो इसका मतलब हम कह देते हैं उस समय पे कि ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रिकल फोर्स जो है ना वो आपके क्या चीज़ है, वो बराबर हो गए हैं। अगर हम ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें तो वो कितना होता है, जी एम स्क्वायर अपॉन में आर स्क्वायर, और अगर हम इलेक्ट्रिकल फोर्स की बात करेंगे तो के क्यू वन क्यू टू मतलब हम क्यू स्क्वायर लिख देते हैं अपॉन में आर स्क्वायर. अब इसे आप सॉल्व करोगे तो यहाँ से आपका जो है वो कैंसिल हो जाएगा, R square R square cancel हो जाएगा, और यहाँ से जब आप कंप्लीटली क्यू बाई एम निकालोगे, क्यू ये रहा एम ये रहा, तो अगर आप क्यू बाई एम निकालते हो ना तो अंडर रूट में आ जाएगा कितना, under root four pi epsilon naught G, क्योंकि क्यू क्यू ये रहा और अंडर रूट के के जो है फोर पाई एप्सिलॉन not है, तो फोर पाई एप्सिलॉन not यहाँ जाएगा तो फोर पाई एप्सिलॉन not जी, इसकी वैल्यू आपके यहाँ जाएगी under root four pi epsilon naught G. Next है क्वेश्चन नंबर थर्टीन की दो पॉइंट चार्ज है उसे हमने एक डिस्टेंस पर प्लेस कर दिया R, in air exert a pressure एक फोर्स एफ ऑन ईच अदर, दोनों के ऊपर कितना फोर्स एफ लग रहा है। Then the distance R at which the charges will exert the same force in a medium, अगर हमने दूसरे डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के में ले गए ना तो उस समय भी आपका सेम फोर्स ही जो है वो एक्सपीरियंस कर रहा है, तो आखिर वहां पर जो है के की वैल्यू क्या होने वाली है, ठीक है। तो हम यहाँ से कह देंगे कि अगर पूछ के आ रहा है the same force in a medium of dielectric constant K, अच्छा नया आर डैश डिस्टेंस क्या होगा अगर हम सेम डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के में जाकर के रखते हैं लेकिन उसका फोर्स सेम ही आता है, तो जो नया डिस्टेंस है वो हम मीडियम में जाकर के क्या रखेंगे ताकि उन दोनों का फोर्स सेम हो। तो दोनों के लिए अलग अलग फोर्स निकालोगे। सबसे पहले हम तब निकालेंगे जबकि वो एयर में, अगर एयर में अगर हम निकालते हैं तो K Q one Q two upon में आर स्क्वायर ये आ जाता है। अगर हम नेक्स्ट जाकर के किसी मीडियम में निकालते हैं तो एफ, तो यहाँ पर जो हम के के को के लिख देते हैं, ये, ये के डैश लिख देते हैं, और जो नया वाला जो के है जिसको हमने डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट में रखा है वो के यहाँ पर आ जाएगा, और ये आ जाएगा आपका Q one Q two upon में आर स्क्वायर, ये भी जो है आर डैश स्क्वायर आपका आ जाएगा, क्योंकि हमें आर डैश निकालना कि नया आर क्या होने वाला है। अब दोनों का फोर्स सेम है तो अब दोनों के फोर्स को इक्वल करोगे तो इन दोनों की जो वैल्यू है वो आप इक्वल करोगे, सबको कैंसिल करोगे, जो भी आपको करना है। अगर आप सब कुछ कैंसिल करके अगर आप निकालते हो ना तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा आर अपॉन में अंडर रूट के, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। एक बार आप इसे जरूर कर लोगे, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आपको आर डैश निकालना है। यहाँ से कुछ चीजें कैंसिल हो जाएंगी, कुछ चीजें बच जाएंगी, यहाँ से आर आपका बच जाएगा, और साथ ही में आपका जो ये वाला जो के है ना ये वाला के बच जाएगा, क्योंकि ये दोनों सेम है। अगर हम बात करें ना ये दोनों के सेम है, इस के की वैल्यू है वन अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, इस के की वैल्यू है वन अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, ये भी कैंसिल हो जाएगा, आपका ये वाला जो है के ये वाला बच जाएगा, और जो आर की वैल्यू है ना ये वाली बच जाएगी, तो आपका जो है आर बाई रूट के आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14 की, an object A has a charge minus two microcoulomb and the object B has a charge plus six microcoulomb, तो कौन सा ट्रू होने वाला है? तो ये सिंपल बहुत ईजी क्वेश्चन है। अगर हम बात करें, अगर आप उसको देखते हो कूलम्ब्स लॉ के वेक्टर फॉर्म को देखते हो ना, तो वो एक ही बात कहता है कि force on A B is equal to होता है F minus F of B A, कि force on B due to A equal to होता है, या फिर हम कैसे कहते हैं कि force on A B equal to minus of F B A आपका जो है ये जो वेक्टर फॉर्म होता है ना उसमें आपका होता है। तो सिंपल आपका इसमें आप मैच कर दोगे F A F A B equal to minus F B A, चौदहवें का ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर जो बी और सॉरी आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि electric charge of 1 microcoulomb minus 1 microcoulomb 2 microcoulomb को हमने एयर में रख दिया, कॉर्नर के ऊपर रखा ए बी और सी रिस्पेक्टिवली। मान लो इस तरह से ये आपका ट्रायंगल है, ए बी सी है, तो यहाँ पर अगर हमने रख दिया प्लस टू माइक्रोकुलम, यहाँ पर रख दिया 1 माइक्रोकुलम, और यहाँ पर हमने क्या कर दिया एक माइनस वन माइक्रोकुलम रख दिया। अगर 1 माइक्रोकुलम हमने यहाँ रखा है ना तो इसके ऊपर फोर्स कहाँ लगेगा, इस डायरेक्शन में लगेगा, और जो माइनस वन के कारण इसके ऊपर फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, और ये क्या है 120 डिग्री के बराबर आपका होने वाला है। अगर इसके ऊपर फिर क्या करना है, of of equilateral triangle ABC having length of, या जो लेंथ है इसकी साइड क्या है 10 सेंटीमीटर, फिर जो रिजल्टेंट फोर्स आपको जो है यहाँ पर निकालना है। तो अगर हम रिजल्टेंट फोर्स निकालेंगे तो सबसे पहले एफ ए निकालेंगे। अगर आप ये एफ ए निकालते हो ना, कैसे निकालोगे, K Q one Q two upon में आर स्क्वायर, आर की वैल्यू दी हुई है, तो अगर हम लिखेंगे के, के की वैल्यू भी हमें पता है, जैसे कि हम मान लो यहाँ पर हम निकाल ही देते हैं F due to A, force जो है ए के, ए के ऊपर जो है वो फोर्स कितना, इसके कारण मान लो इसके कारण कितना लगेगा, हम इस वाले चार्ज के कारण देख रहे हैं कि जो प्लस, प्लस वन वाला चार्ज है, के की वैल्यू कितनी होती है नाइन इंटू टेन की पावर आपकी कितनी होती है नाइन, और इंटू में आपका जो कितना है आपका माइक्रो में है तो हम लिख देंगे क्यू वन that is आपका हो जाएगा टेन की power minus six, Q two two into में टेन की पावर माइनस सिक्स अपॉन में आर स्क्वायर, आर कितना है टेन सेंटीमीटर, तो टेन इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर में कर देंगे और इंटू में स्क्वायर कर देंगे। ये आ गया आपका एफ ए। अगर आप इसे कैलकुलेट करोगे तो 1.8 न्यूटन आपका आएगा। और ऐसे ही अगर आप एफ बी के भी, भी कैलकुलेट करोगे ना तो वहाँ पे भी आपका ए वन पॉइंट एट न्यूटन ही आएगा। और आपको पता होना चाहिए कि अगर दो इक्वल फोर्स होते हैं उनके बीच में एंगल 120 डिग्री होता है तो उसका रिजल्टेंट भी एफ ही आता है। मतलब अगर ये 1.8 है और ये 1.8 है ना तो इसका रिजल्टेंट भी 1.8 न्यूटन ही आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा 1.8 न्यूटन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16 की each corner A and C है charge Q one and on each corner B and D. अब हम इसे बना लेते हैं, जैसे ये रहा ए बी सी डी हम हमने यहाँ लिख दिया। तो ए के ऊपर क्या है क्यू वन है, और ये बी के ऊपर क्या है, अगर हम बी के ऊपर देखते हैं तो आपका माइनस क्यू टू है, ठीक है, माइनस क्यू टू है। यहाँ पे भी क्यू वन है और यहाँ पे भी आपका कितना है माइनस क्यू टू आपका यहाँ पर हो रहा है। और charges at A in equilibrium then the ratio of Q one by Q two का रेशो निकालना है। सारे के सारे इक्विलिब्रियम कंडीशन है, तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में क्या होगा ना, F due to D A plus F of A B plus F of A C. अगर ये इक्वल टू जीरो कर देते हो ना तो आपका यहाँ पर जो है आपका क्या हो जाएगा, वो इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। इस क्वेश्चन को आपको जरूर से जरूर सॉल्व करना है। अगर आप इसको क्वेश्चन को जरूर कंप्लीट सॉल्व करोगे ना तो आपका जो है आंसर आएगा ये ऑप्शन नंबर बी 2√2 के बराबर आएगा। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर जो आपको इस तरह से सॉल्व करना है, मैंने बता दिया कि ऐसे इक्विलिब्रियम में मैं तो तीनों फोर्स को जो है वो जीरो के इक्वल रखोगे ना तो जो भी इक्विलिब्रियम में रहेगा उसका अगर आप, आप जो इसे सॉल्व करोगे तो क्यू वन अपॉन में क्यू टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू रूट टू के बराबर आएगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि the force between two charges 0.06 metre apart is five, five newton. If each charge is move toward each other by 0.04 metre then the force between them is. मतलब आपका क्या है कि पहले फोर्स कितना लग रहा है 5 न्यूटन, फिर पहले फोर्स कितना था मतलब 5 न्यूटन था, जब डिस्टेंस थी 0.06, बाद में हमने डिस्टेंस कम कर दिया 0.04 कर दिया, तो आपको पता क्या होता है F directly proportional to one upon में आर स्क्वायर के इक्वल होता है, एफ या F inversely proportional to R square. तो हम इसे लिख देंगे कि एफ वन अपॉन में एफ टू वो किसके बराबर हो जाएगा, आपका आ जाएगा are two upon में आर वन का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आ जाएगा। अगर हम अब यहाँ पे आप इसे यहाँ पर पुट करोगे, अगर एफ वन कितनी थी 5 थी, तो अगर हम इसे एफ वन फाइव थी, एफ टू हमें निकालना है, are to नया वाला are to कितना है 0.04 और पहले वाला डिस्टेंस कितना था 0.06 और इसका होल स्क्वायर। इसे आप कंप्लीट सॉल्व करोगे, एफ टू की वैल्यू निकालोगे, एफ टू की वैल्यू जो है आपकी आ जाएगी 11.25 न्यूटन आ जाएगी। सब कुछ दिया हुआ है, बस आपको एफ टू निकालना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18 की when the charge of a body become half the electric field become. अगर हम बॉडी के ऊपर अगर जो आपको पता है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, होता है किसके चार्ज के जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप जो है क्या चीज़ हाफ करने वाले हो, चार्ज ऑफ द बॉडी जो है हाफ करने वाले हो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा वो भी आपका हाफ हो जाएगा, क्योंकि ये एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर ये हाफ करते हैं तो दूसरा भी अपने आप ही हाफ हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19 की force Exerted by a uniform electric field on an electron having mass Me and proton of mass MP are respectively as Fe and Fp respectively। तो आपको फोर्स निकालना है कि जो आपका Fe और FP वो आखिरकार आपका कितना आने वाला है। तो जो फोर्स है ना वो किसके बराबर होता है, F इक्वल टू होता है QE के बराबर। तो यहाँ पे अगर आप चार्ज देखोगे ना तो चाहे आपका यहाँ पर क्या है, तो इलेक्ट्रॉन है प्रोटॉन है, तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों पर चार्ज सेम होता है, जिसके कारण इनके ऊपर जो फोर्स है वो भी सेम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट है, दैट इज 19 का ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20 की एक पॉजिटिवली चार्ज बॉल है जिसे हमने हैंग कर दिया फ्रॉम ए सिल्क थ्रेड से। सिल्क थ्रेड से हमने एक पॉजिटिवली चार्ज बॉल को हैंग कर दिया है from a silk thread. We put a positive test charge Q naught, इसके ऊपर हम एक positive test positive test charge Q naught लेकर के आए at a point and measure F upon में क्यू नॉट। अब इसे कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं एफ अपॉन में क्यू नॉट कितना हो, then it can be predict that the electric field strength. तो वहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ है वो कितना आएगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड फील्ड स्ट्रेंथ जो है ना वो वहां पर कितना हो जाता है, नया वाला जो इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ होता है एफ अपॉन में क्यू नॉट से बड़ा होगा, जो क्योंकि वहां पर एक आर चार्ज होता है तो पूरा का पूरा जो इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाता है, वो कितना बढ़ता है एफ अपॉन में क्यू नॉट से जो है वो बड़ा होता है। तो ये किसमें option number A that is F upon में क्यू नॉट से बड़ा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21। तो क्वेश्चन नंबर 21 जो है हमारे पास है कि डायग्राम में दिखाया गया है, आपको पी और क्यू फील्ड स्ट्रेंथ बतानी है। तो अगर आप देखते हो कि पी का एरिया पी का और यह जो क्यू है सेम है, लेकिन यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ज़्यादा पास हो रही है, यहाँ से कम पास हो रही है, तो इसका स्ट्रेंथ ज़्यादा है। मतलब हमें यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है कि field is more strong at point P और less strong at point Q, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22 की दो अनलाइक चार्ज होते हैं वो सेम मैग्नीट्यूड के होते हैं, Q are place at distance of D, तो intensity of electric field at a centre of lining joining of दो चार्ज, तो दो चार्जों के सेंटर पर आखिर कितना आखिर का उसका पॉइंट आने वाला है। तो अगर हम 22 का निकालते हैं ना तो 22 में क्या है कि आपका जो है वो दो इक्वल और अपोजिट चार्ज हमने प्लेस कर दिया। मान लो यहाँ पे दो अनलाइक चार्ज, अनलाइक चार्ज मतलब कि एक प्लस क्यू होगा एक माइनस क्यू आपका होने वाला है। दोनों को हमने एक डिस्टेंस कितने पर रख दिया, डी के ऊपर रख दिया, और इसके ऊपर एक लाइनिंग ज्वाइन हम कर रहे हैं। तो दोनों के पास जो है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे एट सेंटर जो होगा किसके एक सेंटर पे निकालोगे, एक बार इसके कारण निकालोगे, एक बार इसके कारण निकालोगे, दोनों को निकालने के बाद दोनों को ऐड करोगे। जब दोनों को ऐड करोगे ना तो आपकी वैल्यू जो है वो one upon four pi epsilon naught eight Q upon में डी स्क्वायर के बराबर आ जाएगी। मतलब इसके लिए अलग ई निकालोगे, मान लो हमने इसके लिए निकाला तो ये ये कितना आ जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon में डी बाई टू का होल स्क्वायर, क्योंकि इसका डिस्टेंस है डी बाई टू, इसके द्वारा भी आपका सेम आ जाएगा डी बाई टू का होल स्क्वायर, दोनों को ऐड करोगे तो आपका यहाँ से आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23 के दो point charge plus eight Q and minus minus two Q are located at x equal to zero and x equal to L respectively. The location of a point on the x axis at which the net electric field due to two point charges is zero, कि कहाँ पर आपको दोनों के इक्वल जो है वो नेट पॉइंट आपका जो है वो जीरो आने वाला है। तो मान लो ये क्या है आपका एट क्यू है, हमने यहाँ पर रख दिया एट क्यू, ठीक है, यहाँ पर हमने एट क्यू रख दिया और यहाँ पर हमने रख दिया माइनस टू क्यू। अब इसका जो डिस्टेंस है ये आपका जीरो है और यहाँ पर आपका डिस्टेंस है हमारा किस पर रखा हुआ, एल के ऊपर रखा हुआ, मतलब ये डिस्टेंस कितना हो गया, ये आपका हो गया है एल, ठीक है।
अब ये क्या कह रहा है कि the location of point on X axis, इस एक्सिस पर एट जहाँ पे कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ना वो आपकी जीरो आनी चाहिए। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ पे जीरो आएगी, जब हम वहाँ पर मान के चलेंगे कि दोनों का जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है उसी वहीं पर पर जीरो आएगा, जबकि दोनों का मैग्नीट्यूड जो है वो लगभग आपका कितना आ जाएगा, इक्वल। तो सबसे पहले अगर हम एट क्यू के द्वारा निकालोगे ना तो इसमें आ जाएगा आपका के एट सॉरी एट क्यू और ये आ जाएगा आपका एट क्यू अपॉन में एल प्लस एल का एल का आपका होल स्क्वायर, क्योंकि कहीं यहाँ पर आपका जो है वो इक्वल रहने वाला है। और इसको हम इक्वल कर देंगे इसके द्वारा, इस, इसमें कितना आ जाएगा, इसमें आता है आपका माइनस के और माइनस टू क्यू, तो हम इसमें मैग्नीट्यूड हमें लिखना है तो हम लिख देंगे टू क्यू अपॉन में एल स्क्वायर, क्योंकि इससे कितना आएगा, डिस्टेंस आएगा एल स्क्वायर। अब दोनों को आप इक्वल करोगे, जैसे आप दोनों को इक्वल करोगे कुछ चीज़ें कैंसिल हो जाएगी। अगर आप इसे कैलकुलेट करोगे पूरा तो एल की जो वैल्यू है ना, स्मॉल एल की वैल्यू, वो एल के इक्वल आ जाएगी, मतलब ये एल भी कितना आ जाएगा, कैपिटल एल ही आ जाएगा। तो एक ये कैपिटल एल और एक ये वाला कैपिटल एल, तो दोनों मिलकर कितना आ गया two L, that is option number C two L, जहां पर कि आपका क्या होने वाला है, जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होने वाला है दोनों चार्ज के द्वारा वो कितना होगा, जीरो होगा टू एल के ऊपर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की दोनों फिगर जो हेक्सागोन्स फिगर दिखाए गए हैं, किसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड सेंटर के ऊपर जीरो आने वाला है। तो आप देखोगे कि इसमें सारे के सारे चार्ज सेम है, मतलब सारे के ऊपर जो है वो ऐसा लगेगा ये, मतलब अगर सारे के ऊपर ऐसे लगेगा ना तो एक दूसरे के डायरेक्शन को कैंसिल कर देगा। तो ऑप्शन नंबर ए ऐसा है जहां पर कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जीरो है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव की एक चार्ज पार्टिकल है is free to move in an electric field. कोई भी चार्ज पार्टिकल है ना, मान लो अगर यहाँ पे चार्ज पार्टिकल है, प्लस क्यू माइनस क्यू कुछ भी हो सकता है, free to move an electric field की इलेक्ट्रिक फील्ड में ये आसानी से जो क्या कर सकता है, मूव कर सकता है। तो ये किस तरह से ट्रैवल करने वाला है, अगर हम बात करें किस तरह से ट्रैवल करने वाला होगा, तो यह हमेशा कैसे ट्रैवल करता है कि जो भी line along a line of force if its initial velocity zero. अगर मान लो यहाँ पर कोई भी electric field E point along the tangent to the line of force, अगर इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो रखी है, अगर शुरू में है जस्ट ये मूव कर रहा है, शुरू में रुका हुआ इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, तो जिस डायरेक्शन में फोर्स होगा ना उसी तरफ से मूव करेगा, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में मूव कर देगा। तो along a line of force if its initial velocity zero, option number B आपका यहाँ पर करेक्ट है, क्योंकि शुरू में वो रुका हुआ था। नेक्स्ट है question number twenty six, which of the following is not a property of electric field line की प्रॉपर्टी नहीं है। सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि field lines are continuous curve without any break. बिल्कुल से बिल्कुल यहाँ पर आपका सही, मान लो अगर आपका ये प्लस है और ये आपका यहाँ पर माइनस है, तो आपका क्या है कि कंटिन्यूअस जो है वो कर्व यहाँ पर जो है क्या बन रहा है कि, तो यहाँ पर आपका जो है continuous curve without any break, बिल्कुल सही। अगर हम प्लस से निकालता है माइनस के ऊपर जाता है तो कंटिन्यूअस का एक तरह से क्या हम कर्व बना रहा है। Two field line can not cross, बिल्कुल ये भी सही है। Field lines start at positive end at negative, ये भी सही। They does not form close loop, ये भी सही है। ये क्या है, तो इसके चारों ऑप्शन सही है, मतलब चारों के चारों इसकी प्रॉपर्टी है। तो इस क्वेश्चन को भी हम कर देते हैं कैंसिल, मतलब इसके चारों ही पॉइंट जो है आपके बिल्कुल इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के बारे में हमें बता रहा है। अगला क्वेश्चन हम कर लेते हैं, कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 27 के आपको फिगर शो कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से, और आपको electric field the figure suggest कि आपका जो ई मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ एक तरह से बताना है। तो अगर आप ए पॉइंट देखते हो बी और सी, तो ए पर देखोगे कंसंट्रेटेड और सी, मतलब ए और सी तो इक्वल है, तो ए और सी इक्वल है, ए और सी इक्वल है, लेकिन बी पर जो है ना वो दूर दूर में है, तो दूर दूर में है तो इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ कम होगा, तो ई भी कम है इसमें, ई भी ज़्यादा है, तो option number C that is 27 का सी आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, 28 में कह रहा है आपको डायग्राम दिखाया गया है किसके लिए, आपको diagram of electric line of forces for negative charge के लिए आपको डायग्राम दिखाया गया है। तो नेगेटिव के लिए क्लोज लूप तो बनाता नहीं है, यहाँ पर जो है आपका बी है तो बी में भी इस तरह से होता नहीं, और क्या नेगेटिव के ऊपर वापस आता है, तो अगर हम कहेंगे बिल्कुल सही, क्योंकि नेगेटिव के ऊपर जो है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आती है, ये नेगेटिव से जाती नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट है, 28 का सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29 की एक इलेक्ट्रॉन है एंटर कर रहा है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, मान लो ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके ऊपर हमने एक क्या कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन की एंट्री हम इसमें करवा रहे हैं by a parallel plate and value E volt per metre with velocity v metre per second, the plate are separated by distance d metre, then acceleration of the body. तो अगर इसमें ऐसा क्वेश्चन आता है ना तो इसमें दो चीज आपके जो है वो क्या करते हैं, उसे इक्वल करते हैं। कौन सा, एक तो वो फोर्स जो कि नॉर्मल फोर्स लगाता है एम ए, और एक जो होता है इलेक्ट्रिक फोर्स माइनस ई। अब इन दोनों को इक्वल करके हमें सिर्फ एक्सेलरेशन निकालना है, वो कितना हो जाएगा minus E E by M, किसमें दिया हुआ है minus E E by M, that is twenty nine के बी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30। तो क्वेश्चन नंबर 30 हमसे कह रहा है कि गिवन फिगर ट्रैक दिखाया गया तो which particle has the highest charge to mass ratio. मतलब अगर चार्ज टू मास रेशो निकालना होता है ना, अगर हम कहते हैं कि अगर हमें कभी भी चार्ज टू मास रेशो निकालना है तो हम उसके डिफ्लेक्शन को देख लेंगे कि जिसका डिफ्लेक्शन जितना ज़्यादा होगा उसका चार्ज बाई मास रेशो भी उतना ज़्यादा होने वाला है। तो एक वन का क्या है ऐसे, टू का क्या है ऐसे, और थ्री का देखोगे ऐसे, मतलब थ्री का जो डिफ्लेक्शन है ना वो वन टू के कंपैरिजन में ज़्यादा है, तो जिसका डिफ्लेक्शन ज़्यादा होगा उसका क्यू बाई एम रेशो भी ज़्यादा होता है, ये फैक्ट है। ये आपको जो है अगर पता है तो अगर आपसे बहुत जिसे पता है वो बहुत ही चुटकियों में इस आंसर को कर देगा। तो थ्री है मतलब मुश्किल से पाँच सेकंड में जैसे देख ला हमें डिफ्लेक्शन थ्री में ज़्यादा है तो क्यू बाई एम रेशो जो है वो इसी का ज़्यादा होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31 के चार्ज है plus minus twenty nano coulomb are separated by five M M, calculate the magnitude of dipole moment आपको निकालना है। तो डायपोल मोमेंट का फॉर्मूला अगर P equal to Q into में टू ए, टू ए क्या है, यही वाला डिस्टेंस है जो कि फाइव एम एम के बराबर होता है। अगर हम इसके चार्ज की बात करें तो वो आपका आपका कितना है ट्वेंटी नैनो है, तो ट्वेंटी इंटू टेन की पावर हम कितना रख देंगे माइनस नाइन कुलम रखेंगे, और टू ए मतलब आपका कितना आ जाएगा five M M, M M को हम कर देंगे माइनस थ्री में, मीटर में हमने चेंज कर दिया। अब इसे सॉल्व करो, आपका क्या हो जाएगा, आपका डायपोल मोमेंट आ जाएगा। कैलकुलेट करने के बाद आपकी जो वैल्यू है वो टेन की पावर माइनस टेन सेंटीमीटर आपका आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, एक बार इसे सॉल्व करके जरूर देख लेना।
नेक्स्ट है थर्टी टू की electric charge Q Q minus two Q are placed at the corner of a of an equilateral triangle of side L, the magnitude of electric dipole moment of a system is. मान लो यहाँ पर आपका ट्रायंगल बना हुआ है, ठीक है, इस ट्रायंगल में आपके दो चार्ज है, मतलब हम यहाँ पे क्यू रख देते हैं और यहाँ पर क्यू रख देते हैं और यहाँ पर माइनस टू क्यू हम इसे रख देते हैं। अब हमें इलेक्ट्रिक डायपोल निकालना है, तो इसके कारण एक तो इलेक्ट्रिक डायपोल ये वाला होगा और इसके कारण इलेक्ट्रिक डायपोल ये वाला होगा। मान लो हमारा इलेक्ट्रिक डायपोल ये है पी और एक है ये वाला इलेक्ट्रिक डायपोल है कितना है, ये भी आपका पी है। इसके बीच में एंगल कितना होगा, वो 60 डिग्री का एंगल आपका बन रहा है। तो जब आपका 60 डिग्री का एंगल बन रहा है तो अगर आप नेट डायपोल मोमेंट निकालोगे तो आपका नेट डायपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, एक तो ये पी स्क्वायर प्लस में ये वाला पी स्क्वायर, दूसरा वाला एक ये वाला एक ये वाला प्लस में two P P cos sixty degree, ठीक है। इसे हम अंडर रूट कर देंगे। अब आप इसे सॉल्व कर लो, कंप्लीट सॉल्व करोगे तो under root three Q L आपका यहाँ पर आंसर आ जाने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की what is the angle between the electric dipole moment and and the electric field strength due to it on an equatorial line. तो इक्वेटोरियल लाइन पे मान लो आपका ये प्लस क्यू है और ये आपका कितना है माइनस क्यू है, तो इसमें क्या होता है ना 180 डिग्री आपका जो है यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर रहता है। अगर एंगल उसके बीच में 180 डिग्री है ना तो ये वाला आपका जो है बिल्कुल आपका क्या हो जाएगा डायपोल मोमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ जो है वो आपका कितना हो जाएगा लगभग इक्वल के बराबर हो जाएगा, मतलब वन डिग्री आपका इसमें आंसर आता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की लेट ई जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है एक्सियल प्लेन के द्वारा और आपका ई क्यू है वो इक्वेटोरियल प्लेन के द्वारा, तो आपको उसमें रिलेशनशिप बताना है। तो अगर हमें पता है हम एक्सियल की बात करेंगे ना तो जो ई ए है एक्सियल कितना होता है वो आपका होता है टू के पी अपॉन में आर क्यूब. ऐसे अगर हम इक्वेटोरियल पर लेते हैं तो वो आपका कितना होता है के पी अपॉन में are cube. K P upon में आर क्यूब की जगह ई रख देते हैं तो ई ए कितना हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ आपका हो जाएगा ई ई, क्योंकि हमने क्या लिखा के पी अपॉन आर क्यूब की जगह ई ई रख दिया तो आपका हो गया इक्वेटोरियल और ये वाला आपका है ये वाला आ गया कि आपका जो है आपका कितना हो गया ये एक्सियल हो गया और ये इक्वेटोरियल हो गया। तो थर्टी फोर का जो है ऑप्शन नंबर ये वाला नहीं है, सॉरी ये वाला एक्सियल है, ये axial is equal to two times of electric field strength at equatorial, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आपका है कि एक इलेक्ट्रिक डायपोल है with dipole moment four into ten के बाद minus nine coulomb metre is align at thirty degree with the direction of uniform electric field. तो आपका जो है वो डायपोल मोमेंट दिया हुआ कितना आपका है फोर इंटू टेन की पावर माइनस नाइन, ठीक है। इसके बाद आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ है उसकी वैल्यू भी दी गई है कितनी, ये रही फाइव इंटू टेन की पावर फोर न्यूटन पर कुलम। और आपको निकालना है मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क निकालना है, तो टॉर्क को आपको पता है कि टॉर्क की वैल्यू क्या होती है पी साइन थीटा। टॉर्क जो होता है वो पी साइन थीटा होता है, तो पी क्रॉस ई मतलब हम पी साइन थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी है थर्टी डिग्री है, आपको पी पता है ई पता है, पुट करोगे सब कुछ न करोगे ना तो आपकी टॉर्क की वैल्यू जो आएगी वो आ जाएगी वो आपकी टेन के power minus four newton metre, आपका थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आ जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स में है कि dipole moment of a dipole in uniform external field E is P, then the torque acting on dipole. तो टॉर्क कितना होता है, टॉर्क जो होता है वो पी क्रॉस ई होता है। बहुत इंपॉर्टेंट, सबको पता है कि torque is equal to P होता है, लेकिन पी डॉट ई होता है या फिर पी क्रॉस ई होता है, ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो टॉर्क जो होता है ना वो पी क्रॉस ई होता है, ना कि पी डॉट ई होता है, क्योंकि बच्चे जो है वो यहीं पर कंफ्यूजन हो जाते हैं। नेक्स्ट है थर्टी सेवन, थर्टी सेवन है कि एक इलेक्ट्रिक डायपोल को हमने प्लेस कर दिया uniform electric field with the dipole axis making an angle theta with the direction of electric field. Orientation of the dipole for stable equilibrium. अगर हमें स्टेबल इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम चाहिए तो वहाँ पर डायरेक्शन क्या होने वाला है। मान लो ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है और ये आपका डायपोल है, तो डायपोल कितना होगा, एक माइनस क्यू होता है डायपोल में, एक प्लस क्यू होता है। तो देखोगे ना तो इसके ऊपर जो टॉर्क है वो किसके बराबर लग जाएगा, वो जीरो के बराबर लगेगा। मतलब ये कोई भी इस पर ऊपर टॉर्क लगेगा ही नहीं, वो कितना हो जाएगा, वो आपका जीरो हो जाएगा, क्योंकि अगर साइन थीटा जो है यहाँ पर आपका जो है वो जीरो हो जाता है, तो ओवरऑल कंप्लीट आपका हम क्या कर देते हैं कि आपका जीरो हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की electric flux through a surface element ds placed at electric field line. मतलब आपका जो फाई की वैल्यू क्या आती है, phi is equal to E dot D S होता है। ई पता है, डी एस पता है। अब डी एस में क्या है, जे और के नहीं है, तो हम जे और के तो ऐसे ही कैंसिल कर देंगे। और ई में क्या है, फोर है, फाइव है, तो फोर फाइव जो कितना हो जाता है आपका ट्वेंटी यूनिट आ जाएगा। तो ट्वेंटी यूनिट किसमें, option number B that is twenty unit आपका इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है थर्टी नाइन की what is the nature of Gaussian surface involve in Gauss law of electrostatic. तो गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक में ना अगर हम बात करें तो उसके अंदर एक रिलेशनशिप बनता है किसके बीच में, इलेक्ट्रिक फ्लक्स में कोई भी क्लोज हाइपोथेटिकल, हम अपने तरफ से मान लेते हैं क्लोज हाइपोथेटिकल सरफेस जिसे हम गॉसियन सरफेस भी कहते हैं, उसके द्वारा जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है ना वो इनक्लोज होता है। और इसीलिए जो इसकी जो नेचर है किसकी, गॉसियन सरफेस की, वो एक तरह से वेक्टर फॉर्म में आपको हम इसे कह देते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो वेक्टर आ जाएगा। लास्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्टी की Gaussian surface for calculating the electric field due to a charge distribution. किसी भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के कारण जो है वो अगर आपको करना है तो आखिर उसका क्या आपका करेक्ट आंसर आने वाला है। तो यहाँ पर जो है any surface near the charge distribution नहीं, ऑलवेज ए स्फेरिकल सरफेस नहीं, a symmetrical close surface containing the charge distribution at every point of which electrical field has a single fixed value. बिल्कुल करेक्ट, ये आपका जो है आपका एक क्लोज लूप बनाता है जिसके अंदर बिल्कुल करेक्ट आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ होती है, उसकी जो वैल्यू होती है वो एक फिक्स वैल्यू होती है। तो फोर्टी का और लास्ट का जो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये थे इस चैप्टर के कंप्लीटली इंपॉर्टेंट फोर्टी क्वेश्चन। मुझे उम्मीद है आपने कंप्लीट कर लिया होगा। आखिर आपने इसमें से कितने क्वेश्चन आपने खुद करेक्ट किए वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपके आने वाले जो भी एग्जाम है उसके लिए आप बिल्कुल अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। तब तक के लिए बाय।